हेलो स्टूडेंट, तो आज का हमारा क्वेश्चन है the audible range for an average human being is 20 hertz to 20 kilo hertz. If the speed of sound is 350 metre per second, what is the wavelength range of audible sound. तो स्टूडेंट हम लोगों को पता है कि ह्यूमन बीइंग का जो ऑडिबल रेंज होता है वो 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज होता है, ठीक है। और speed of sound given है 350 मीटर पर सेकेंड। तो हम लोगों को ऑडिबल sound का wavelength का रेंज निकालना है कि हम मिनिमम कितने wavelength तक के sound को सुन सकते हैं और मैक्सिमम कितने wavelength के sound को हम लोग सुन सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो 20 हर्ट्ज गिवन है इसको हम लोग मान ले रहे हैं स्टूडेंट न्यू वन, तो न्यू वन इक्वल टू क्या हो गया 20 हर्ट्ज, और जो 20 किलो हर्ट्ज है इसको मान ले रहे हैं स्टूडेंट न्यू टू, ठीक है, frequency it means 20 kilo hertz. और भी जो है speed of sound वो दोनों के लिए कॉमन है, then v equal to 350 metre per second. Clear student. तो एक बार हम लोग लैम्डा जो निकालेंगे, पहला लैम्डा वन, ठीक है। तो हम लोग के पास फार्मूला स्टूडेंट एक पड़े हुए हैं, v equal to क्या हो जाता है न्यू लैम्डा, ठीक है। तो लैम्डा इक्वल टू क्या हो जाएगा v अपॉन न्यू, ठीक है, यानी वेलोसिटी अपॉन frequency. तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, वेलोसिटी तो सेम है दोनों ही केस में, बट यहाँ पे हमारा क्या आ गया न्यू वन, तो वेलोसिटी कितना हो गया 350 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, अपॉन frequency, तो frequency कितना है 20 hertz, 20 hertz means 20 cycle per second, ठीक है। तो यहाँ से सेकेंड सेकेंड कैंसिल हो जाएगा, यानी हमको क्या मिलेगा 350 अपॉन 20, तो ये एक जीरो कट जाएगा, then three hundred, sorry thirty five upon two, it means seventeen point five metre. This is what lambda one. Similarly lambda two calculate करेंगे, lambda two equal to again v upon nu two, तो v 350 अपॉन frequency, देखिए कितना student 20 kilo hertz, it means इसको हम क्या राइट कर सकते हैं, तो 20 into ten to the power three per cycle, ठीक है, ये मीटर पर सेकेंड हो गया, तो सेकेंड सेकेंड कट जाएगा, क्लियर है। अब यहाँ से 350 upon 20 into ten to the power three, तो यहाँ से अगर कैंसिल हो जाएगा तो देन क्या मिलेगा student seventeen point five into ten to the power minus three metre, ठीक है। तो ये मिलीमीटर इसमें कन्वर्ट कर देंगे तो 17.5 मिलीमीटर, ये क्या निकल के आ गया लैम्डा टू, ठीक है। तो लैम्डा वन का वैल्यू कितना आया था 17.5 मीटर और लैम्डा टू कितना आ गया 17.5 मिलीमीटर। तो इतने से इतने wavelength का जो sound होगा उसको हम लोग क्या कर सकेंगे स्टूडेंट, तो सुन सकते हैं।